मेरा पक्का विश्वास हो गया है कि विपस्ट के लोगों को एक सिक्रेट बरदान मिला हुआ है सिक्रेट बरदान मिला हुआ है और बरदान ये कि ये लोग जिसका बुरा चाहेंगे उसका बलाई ही होगा एक उधान तो आप देखिये मौजूद है बिस साल हो गए क्या कुछ नहीं हुआ क्या कुछ नहीं किया गया लेकिन बलाई होता गया तो आपको बड़ा सिक्रेट बरदान है जी और मैं तीन उधारन से ये सिक्रेट बरदान को सिद्ध कर सकता हुगी आपको ज्यान होगा किन लोगों ने कहा था बैंकिंग सेक्टर के लिए बैंकिंग सेक्टर दूप जाएगा बैंकिंग सेक्टर तबाह हो जाएगा देश खतम हो जाएगा देश परबाद हो जाएगा नजाने क्या क्या कहा था और बड़े बड़े विद्वानों को विद्वेशों से ले आते थे उनसे कहलवाते थे ताकि उनकी बात कोई नहीं माने तो जाएग उनकी मान ले हमारे बैंकों की सहत को ले करके भाती भाती की निराशा अप्वा फलाने का काम इन्होंने पुर्जोस किया और जब इन्होंने बुरा चाहा बैंकों का तो हुआ क्या हमारी पब्लिक सेक्टर बैंक्स नेट प्रॉफिट दो गुने से जादा हो गया इन लोगों ने फैन होन बैंकिंग गोटाले की बात इसके कारण देश को एन पी ए के गंबीर संकट में डुबो दिया था बीते दिनों की बात है हो रही है लेकिन आज जो नोंने एन पी ए का अंबर लगा के गए थे उसको भी पार करकरके आँ एक नई ताकत के साथ निकल चुके और आज सुमें निर्वला जी ने विस्तार से बताया है कि कितना प्रॉफिट हुआ है दूसरा उदाहरन हमारे डिभेंस के हेलिकॉप्टर बना ले वाली सरकारी कंपनी हेल ये हेल को ले करके कितनी भली बुरी बाते इन्होंने करी थी क्या कुछ नहीं कहा गया थे हेल के लिए और इसका दुनिया पर बहुत मुक्षान करने वाली बांचा का प्रयोग किया गया था और हेल तबाह हो गया है हेल खतम हो गया है बारत की डिफेंड इंडस्टी खतम हो चुकी है ऐसा नजाने क्या क्या कहा गया था हेल के लिए इतना ही नहीं जैसे आज कर खेतों में जाकर के वीडियो सूट होता है मालूम है ना खेतों में जाकर के वीडियो सूट होता है हेल डूब रहा है देश की इतनी महत्वपण इंस्टिटूट को इतना बुरा चाहा इतना बुरा चाहा इतना बुरा कहा कि वो सिक्रेट आज एचेल सभलता की नई बुलंदियों को छूरा है